दिखिए श्रेणिक बद्द चालकों में उस्मा प्रभाः कि अपॉन टी बराबर क्या हो जाएगा आपक के ए थीटा वन माइनस थीटा अपॉन डी वन इक्वल टू के टू ए थीटा माइनस थीटा टू अपॉन d2 दोनों और से ए कड़ गया तो के वन थीटा वन माइनस थीटा अपॉन डी वन इक्योल टू के टू थीटा माइनस थीटा टू अपॉन d2 क्रोस मल्टिप्लाई किया तो यह आगे आपका K1 थीटा 1 D1 D2 माइनस K1 D2 थीटा पराबर K2 थीटा 1 थीटा माइनस K2 थीटा 2 D1 पक्षान्द करने पर यह हो जाएगा K1 थीटा 1 D2 प्लस K2 थीटा 2 D1 इकल टू K2 थीटा 1 D थीटा प्लस K1 थीटा 2 D तो यहां से आपका यह आगे यह खासकते हैं K2 D1 प्लस K1 D2 थीटा बराबर K1 थीटा 1 और आपका जो है K1 थीटा 1 और K1 थीटा 1 और आपका D2 प्लस K2 थीटा 2 D1 यहां से अंता प्रिष्टा का ताप आपका थीटा बराबर K1 थीटा 1 D2 प्लस K2 थीटा 2 D1 अपाउन K2 D1 प्लस K1 D2 थीटा की समान को समिकर एक में रखने पर Q अपाउन T बराबरा जाएगा K1 थीटा K1 A अपाउन D1 और ब्रेकेट में थीटा 1 माइनस K1 थीटा 1 D2 प्लस K2 थीटा 2 D1 अपाउन K2 D1 प्लस K1 D2 यह यह आगे आपका कितना आगे है यह आगे आपका K1 A अपाउन थीटा बराबर ब्रेकेट में के आगे के तू थीटा 1 D1 थीटा 1 D1 प्लस K1 थीटा 2 थीटा 1 D2 माइनस K1 थीटा 1 D2 माइनस K2 थीटा 1 D2 अपाउन K1 D2 प्लस K2 D1 यह बराबर आगे के 1 A अपाउन D1 ब्रेकेट में के तू D1 थीटा 1 माइनस K2 D1 थीटा 2 अपाउन K1 D2 प्लस K2 D1 इसके बाद आगे आप देखिए यह आगे आगे आपका जो अपाउन T बराबर के 1 A अपाउन D1 मल्टिप्लाइट बाई के 2 थीटा 1 थीटा माइनस थीटा 2 अपाउन K1 D2 प्लस K2 D1 कट गया आपका पूरे में K1 K2 का भाग दे गया तो Q अपाउन T बराबर आ गया A थीटा 1 माइनस थीटा 2 अपाउन D1 अपाउन K1 प्लस D1 अपाउन D2 अपाउन K2 इसके बाद तुल्य उस्मा चालगता गुणा निकालना है यदि सेटल गुटके की कुलूस मा चालता गुणां K हो तो Q अपाउन T बराबर क्या जाएगा K K Thीटा 1 माइनस थीटा 2 अपाउन D1 अपाउन K प्लस D2 अपाउन K प्लस D2 तो यह आगया क्यों अपाउन T बराबर क्या A Thीटा 1 माइनस थीटा टू बराबर A Thीटा 1 माइनस थीटा 2 अपाउन D1 अपाउन K1 प्लस D2 अपाउन K 2 अब देखें मैं इसको जो है आगे आपको बताता हूँ इसके बाद आगया यह आपका k बराबर d1 प्लस d2 अपॉन d1 अपॉन k1 प्लस d2 अपॉन k2 उसके बाद से चालक का उसमितर के दोग निकालना है रह बराबर d1 माइनल थेटा 2 अपॉन q upon t यहां से d1 माइनल थेटा 2 बराबर r q upon t r1 बराबर होगे आपका d1 माइनल थेटा अपॉन q upon t और r2 बराबर होगे थीटा मैनस थीटा 2 अपॉन Q अपॉन T तो यहां यहां यह आपको मान ले लिया 1 अपॉन Q अपॉन T बड़ाबर थीटा 1 मैनस थीटा प्लस थीटा मैनस थीटा 2 तो फैनली आपने युल गेड आप इकल तो theta 1 minus theta 2 upon 2 upon t ठीक है समझे में आ गया होगा आपके